नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने channel B S A tricky classes में। दोस्तों आज की क्लास में बात करेंगे रेलवे ग्रुप डी परीक्षा दो हज़ार बीस में साइंस के रेलवे कैसे क्वेश्चंस पूछ सकता है, आपको किस टाइप के क्वेश्चंस को पढ़ना है, कौन कौन से टॉपिक आपके लिए इंपॉर्टेंट है, सारे क्वेश्चंस आज की इस क्लास में डिस्कस करेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की अपनी इस क्लास को। पहला क्वेश्चन देखिए आप सभी को यहाँ पर क्या दिया गया है, आइए देखते हैं। तो यहाँ पर आपको बताना है कि भारहीनता की अवस्था में एक मोमबत्ती की ज्वाला का आकार कैसा हो जाएगा, बहुत लंबा हो जाएगा, बहुत छोटा हो जाएगा, गोलाकार होगा या फिर आपका वही रहेगा। तो चलिए दोस्तों आपको बताते हैं हमारा इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, गोलाकार हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या दिया गया आपको, आइए देखते हैं। घड़ी में स्फटिक क्रिस्टल का कार्य किस पर आधारित है, इसको दोस्तों बताइए। थर्टी वन क्वेश्चन का हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, घड़ी में स्फटिक क्रिस्टल का कार्य किस पर आधारित है, तो आपका सही जवाब दिया गया है दाब विद्युत प्रभाव पर आधारित है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या दिया गया आपको। अब आपको दोस्तों बताना है जो रॉकेट नहीं होता रॉकेट आपका, तो निम्नलिखित सिद्धांत पर, कौन से सिद्धांत पर रॉकेट कार्य करता है, तो आपको बोलते हैं इसको संवेग संरक्षण। संवेग संरक्षण के बारे में मैंने आपको बताया भी था पहले भी। अगला क्वेश्चन देखिए क्या दिया गया है, इसको देखिए। पानी के एक गिलास में एक बर्फ़ का टुकड़ा तैर रहा है, जब बर्फ़ पिघलती है तो पानी का जो पानी का जो स्तर होगा इस पर क्या प्रभाव होगा, बढ़ेगा, कम होगा, उतना ही रहेगा, या फिर पहले बढ़ेगा फिर कम होगा। तो यहाँ से आपका सही जवाब हो जाएगा वो उतना ही रहेगा। ठीक है, तो अगर आपका आंसर यहाँ पर सी आ रहा है, that's a perfect answer. Next question देखिए क्या दिया गया आपको, इसको बताइए। दोस्तों जब कोई वस्तु ऊपर से गिराई जाती है, मान लीजिए कोई वस्तु आपकी ये रही, एक गेंद दी है, गेंद हमने नीचे गिराई, तो उसका भार क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, अपरिवर्तित हो जाएगा, परिवर्तनशील होगा, फिर सभी गलत है। तो ऐसे में जो उसका भार होगा वो परिवर्तनशील हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या दिया गया है। जब एक चलायमान वस्तु का वेग दोगुना हो जाता है तो उसकी गतिज ऊर्जा क्या होगी, उसकी गतिज ऊर्जा हो जाएगी चार गुनी। जी हाँ दोस्तों, वेग अगर डबल है तो गति दोस्तों क्या हो जाएगी, चार गुनी हो जाएगी। क्यों? क्योंकि काइनेटिक एनर्जी बराबर होता है हाफ एम we square होता है, ये तो आप लोगों ने पढ़ा होगा। अगर दोस्तों वेग हमारा जो है दो है तो इसका स्क्वायर क्या होगा, चार हो जाएगा। तो अगर ये दो गुना है तो ये चार गुना हो जाएगी, सिंपल सी बात है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या दिया गया है, इसको देखिए। <coughs> दोस्तों अब आपको यहाँ पर बताना है क्या दिया गया है। एक द्रव आरंभ में चार डिग्री सेंटीग्रेड तक ठंडा करने पर संकुचित होता है, आगे चार डिग्री सेंटीग्रेड तक ठंडा करने पर प्रसारित होता है, वह द्रव क्या है, उस द्रव को बोलते हैं जल। जी हाँ दोस्तों, अगर आप लोगों में से किसी का भी आंसर जल आ रहा है, वेरी गुड। हमारा अगला क्वेश्चन देखिए, इसको बताइए। वर्षा की बूंदें जो है किसके कारण गोलाकार होती हैं, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, सरफेस टेंशन यानी कि पृष्ठ तनाव। अगला क्वेश्चन देखिए, दूर संचार के लिए प्रयुक्त तरंगे कौन सी हैं। दोस्तों अब आपको बताना है कि दूर संचार के लिए कौन सी तरंगे प्रयुक्त होती हैं। तो दोस्तों फिफ्थ क्वेश्चन का हमारा सही जवाब हो जाएगा माइक्रोवेव। अगर आप लोगों में से भी किसी का आंसर माइक्रोवेव आ रहा है तो बिल्कुल आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सामान्य टीवी रिमोट कंट्रोल में उपयोग की जाने वाली तरंगे कौन सी होती हैं।
ये आपकी होती हैं। जी हाँ, अगर आप लोगों का आंसर सी आ रहा है अवरक्त किरणें, that's a perfect answer. Next question देखिए, इसको बताइए दोस्तों, मनुष्य के लिए सो मनुष्य के लिए शोर की सहसीमा करीब करीब कितनी होती है? You know, क्या आप लोग जानते हैं? तो यहाँ से आपका सही जवाब हो जाएगा पचासी डेसिबल। अगर इतना साउंड अगर आता है तो इसको बोलते हैं शोर है, नॉइज आ रहा है, तो कितना होता है आपका पचासी डेसिबल होता है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या दिया गया आपको, तंतु प्रकाशिकी संचार में संकेत किस रूप में प्रवाहित होता है? तो दोस्तों बताते हैं आपको, इकसठ क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा, प्रकाश तरंग। तो अगर जिनका भी आंसर प्रकाश तरंग आ रहा है बिल्कुल आपका सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दो प्रकाश तरंगें परस्पर संबद्ध रहती हैं यदि उनके क्या हो। सिक्सटी नाइन क्वेश्चन का हमारा सही जवाब हो जाएगा यदि उनके कलांतर जो है समान हो। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, दो एक समान पियानो के तारों की मूल आवृत्ति समान है जब उन्हें समान तनाव में रखा जाता है। यदि दोनों तारों में से एक के तनाव को थोड़ा सा बढ़ा दिया जाए, मान लीजिए थोड़ा सा इंक्रीज कर देंगे, तो दोनों तारों को एक समान कंपित करेंगे तो क्या होगा? तो दोस्तों हमारा जो होगा उसको बोलते हैं विस्पंद। जी हाँ, बहुत कम लोगों का आंसर यहाँ पर बी आ रहा है, लेकिन फिर भी जिनका भी आ रहा है वेरी गुड, बाकी लोग ध्यान देंगे। हमारा अगला क्वेश्चन देखिए क्या दिया गया है, इसको देखिए। अगला क्वेश्चन और भी इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में भी पूछा गया था कि निम्नलिखित में से किसके द्वारा उत्पन्न तरंगों को हम लोग ऑसिलोस्कोप द्वारा देख सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, दृश्य प्रकाश, एक्स किरणें आ जाएगा, ध्वनि आ जाएगा, या फिर हमारा गामा किरणें आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ से आपका सही जवाब क्या होगा, ए, बी, सी या फिर डी। तो देखिए दोस्तों इसमें से आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ध्वनि हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, अगर आप लोग का आंसर यहाँ पर ध्वनि आ रहा है तो बिल्कुल आपका राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए हमारा क्या दिया गया बयालीस नंबर पर, वाहनों में पृष्ठ दृष्टि दर्पण के रूप में किस दर्पण का प्रयोग में लाया जाता है? तो दोस्तों पीछे की जो चीज़ है, जैसे कि आप लोग का मोटरसाइकिल हो गई, कार हो गई, तो कार में आप लोग का यहाँ पर शीशा लगा होता है ताकि पीछे से आती हुई गाड़ियाँ दिख जाएँ, तो वो कौन सा दर्पण होता है आपका, उसको बोलते हैं उत्तल दर्पण। ठीक है, तो आपका सही जवाब क्या हो जाएगा, उत्तल दर्पण हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या दिया गया है, ये क्वेश्चन फिर से वही है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या दिया गया, यदि एक वस्तु दो समांतर समतल दर्पणों के बीच रखी जाती है तो उसके प्रतिबिंबों की संख्या क्या होगी? ये है बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। मान लीजिए एक आपके पास शीशा, यहाँ पर शीशा लगा दिया, एक शीशा यहाँ लगा दिया, ये दोनों मिरर है, एम वन, ये दूसरा शीशा एम टू, और यहाँ पर मैंने एक व्यक्ति खड़ा कर दिया, तो इसके फिगर दोस्तों कैसे बनेंगे, इनफाइनाइट बनेंगे, मतलब बनते चले जाएंगे दोस्तों, बनते चले जाएंगे, बनते चले जाएंगे, इधर भी बनते चले जाएंगे, तो इनफाइनाइट टर्म्स तक जो इसके प्रतिबिंब बनेंगे। तो आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन देखिए, आंख के निकट दृष्टि दोष को निम्न में से आ, किस प्रयोग से दूर किया जा सकता है? तो इकसठ क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा अवतल। देखिए निकट है तो अवतल लेंस, अगर दूर दृष्टि दोष होगा तो हमारा उत्तल लेंस हो जाएगा। इसको भी ध्यान रखिएगा, बहुत सिंपल क्वेश्चन था।
चलिए अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, एक बार फिर से, निकट दृष्टि दोष की रोग की मुक्ति कैसे होती है? तो आपको मैंने क्या बताया, नी मतलब अवतल, दू उत्तल, तो हमारा सही जवाब क्या हो जाएगा, बी वाला हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या दिया गया, इसको बताइए। मनुष्य की आंख में प्रकाश तरंगे जो है किस स्थान पर स्नायु उद्योगों में परिवर्तित होती हैं? तो दोस्तों यहाँ से आपका सही जवाब हो जाएगा रेटिना। <coughs> ये आप लोग की मानव की मान लीजिए आँख है, ठीक है ना, और रेटिना दोस्तों आप लोग का कहाँ पर होता है? रेटिना आप लोग का यहाँ पर होता है, बिल्कुल पीछे साइड में। इसको आर से रिप्रेजेंट करते हैं। और इस पर जो प्रतिबिंब बनता है, पहली बात तो वास्तविक बनता है, जो रेटिना पर जो प्रतिबिंब बनता है ना वास्तविक बनता है और उल्टा बनता है। मतलब दोस्तों अगर हमारे सामने कोई पेड़ लगा हुआ है इस तरीके से और ये हमारी आँख हो गई, सपोज that ये मेरे दोस्तों यहाँ पर आँख हो गई, ये आप लोग का जो है पेड़ लगा हुआ है, तो इस पेड़ के जो प्रतिबिंब कैसा बनेगा, उल्टा बनेगा और वस्तु से हमारा जो है छोटा बनेगा। पेड़ आपका सेम ऐसे ही बनेगा लेकिन वस्तु से छोटा बनेगा और उल्टा बनेगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या दिया गया है, सूर्य से पृथ्वी तक प्रकाश के पहुंचने में लगभग कितना टाइम लगता है? तो आपका सही जवाब हो जाएगा आठ मिनट का समय लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या दिया गया, मनुष्य की आंख में किसी वस्तु का जो प्रतिबिंब है जिस भाग पर बनता है उस वह क्या है? तो यहाँ से आपका सही जवाब हो जाएगा, उसको बोलते हैं रेटिना। अभी तो मैंने बताया रेटिना के बारे में। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, जल्दी से बताएंगे सभी लोग। निम्न में से किस रंग की सबसे लंबी तरंग दैर्ध्य होती है? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, वन थर्टी। तो यहाँ से आपका सही जवाब हो जाएगा लाल रंग की। लाल रंग की सबसे लंबी होती है। सबसे कम तरंग दैर्ध्य किसकी होती है, ये कमेंट में आप लोग बताएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों क्या दिया गया है। दोस्तों निम्न रंगों में से विषम रंग को पहचानिए, हरा, भूरा, लाल या फिर पीला, सबसे अलग क्या हो जाएगा? तो यहाँ से आपका सही जवाब क्या हो जाएगा, छब्बीस क्वेश्चन का ए, बी, सी या फिर डी, बताइए। तो दोस्तों बताते हैं आपको इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, भूरा रंग हो जाएगा, क्योंकि लाल, हरा, पीला ये तो हमारा स्पेक्ट्रम दिया गया है, भूरा नहीं होता है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, विबग्योर। ये आपने याद भी रखा होगा, VIBGYOR, V I Y G Y O R, ठीक है ना, ये है याद करने का क्रम। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या दिया गया है, मानव आंखों की पुतली जिस एल्कलाइड के अति तनु विलयन से फैलाई जाती है वह क्या है? तो सत्तावन क्वेश्चन का हमारा सही जवाब हो जाएगा, पता है क्या बोलते हैं इसको? तो अगर आप लोगों में से जिसका भी आंसर डी आ रहा है, सी आ रहा है, एट्रोपिन, that's a perfect. बाकी लोग ध्यान दीजिए दोस्तों जिनका सी नहीं आ रहा है। अब बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पर आगे, हमारा अगला क्वेश्चन देखिए क्या दिया गया आपको। ये क्वेश्चन देखिए, फोटोवोल्टिक सेल किससे संबंधित है? फोटोवोल्टिक सेल किससे संबंधित है? तो यहाँ से आपका सही जवाब आएगा, क्या जाएगा, और सौर ऊर्जा से, नाभिकीय ऊर्जा से। तो दोस्तों यहाँ से आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए, बी, सी या फिर डी। तो आपका सही जवाब हो जाएगा सौर ऊर्जा से, ठीक है ना, सोलर सेल से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या दिया गया आपको, थ्री डी जो आपकी त्रिविमीय फिल्में नहीं होती, थ्री डी फिल्म, इनको देखने के लिए चश्मों में क्या लगा होता है? हम लोग जो जो थ्री डी फिल्म होती है ना, एकदम बिल्कुल लगता है कि यहीं पर ही सब लोग हैं, इनमें हमारा जो लगा होता है उसको बोलते हैं पॉलीराइड, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों क्या दिया गया है, कॉन्टैक्ट लेंस किससे बनाए जाते हैं? दोस्तों कॉन्टैक्ट लेंस बनाए जाते हैं यहाँ पर बताइए, ऑप्शन ए सही होगा, बी सही होगा, सी सही होगा, फिर डी सही होगा। जी हाँ दोस्तों बिल्कुल सही बताया आप लोगों ने, आपका सही जवाब हो जाएगा ल्यूसाइट। और ये है दोस्तों आज का लास्ट क्वेश्चन आप सभी के सामने, सभी लोग बताएंगे निम्न में से जो है दोस्तों कौन सा धातु अर्धचालक यानी कि सेमीकंडक्टर की तरह ट्रांजिस्टर में प्रयोग होती है। तो यहाँ से बताइए तांबा, जर्मेनियम, ग्रेफाइट या फिर चांदी। तो देखिए दोस्तों यहाँ से आपका सही जवाब क्या हो जाएगा, जर्मेनियम हो जाएगा। वैसे सिलिकॉन, सिलिकॉन का बहुत यूज़ किया जाता है, लेकिन जर्मेनियम दिया गया है तो राइट आंसर जर्मेनियम हो जाएगा। और फिलहाल दोस्तों आज की क्लास में इतना ही रखते हैं। उम्मीद करता हूँ ये क्लास आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रही होगी। अगर ये क्लास आपको इंपॉर्टेंट लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। फिर मिलते हैं दोस्तों आप लोगों से आपकी नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार।